Hey guys, good evening and welcome to Devbhoomi career point. आशा करता हूँ आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, काफ़ी अच्छी आपकी स्टडी चल रही होगी। तो देखिए दोस्तों, UKSSSC का एक लेटेस्ट नोटिफिकेशन आया है संवाद कॉलम में और ये बेहद महत्वपूर्ण नोटिफिकेशन है आप सभी एस्पिरेंट्स के लिए, क्योंकि देखिए मैं हमेशा बोलता हूं और यहां पर आयोग ने भी स्पष्ट किया है पूर्व में कई विज्ञप्तियों में कि आपका जो आवेदन पत्र है, आवेदन पत्र भरना उतना ही महत्वपूर्ण है जितना कि आपका सिलेक्शन। उसके बावजूद देखिए कई बार अभ्यर्थी क्या करते हैं, आवेदन पत्र भरने में गलती कर देते हैं और इस गलती के फलस्वरूप क्या होता है कि उनका सिलेक्शन होने के बावजूद अभ्यर्थन निरस्त हो जाता है। कई बार ये सूचना दी गई है उत्तराखंड लोक सेवा आयोग के द्वारा भी और UKSSSC के द्वारा भी कि जब भी आप फॉर्म वगैरह भरते हैं तो बड़े ही सावधानी से फॉर्म को भरें। ओटीआर आप जब भी करते हैं तो ओटीआर में जितनी भी जानकारी आपसे मांगी जाती है उसको बेहद सावधानी पूर्वक आपने भरना है। और इसी तरह का मामला आयोग के सामने आया हुआ है और आयोग ने इस संदर्भ में फिर से एक नोटिफिकेशन आज संवाद कॉलम में रिलीज किया है ताकि भविष्य में इस प्रकार की गलतियों से एस्पिरेंट्स बच पाएँ। और मैं भी आपको यही बोलूँगा दोस्तों, हमेशा वीडियोज़ में भी मैंने आपको क्या बोला है कि आपका सिलेक्शन उतना ही महत्वपूर्ण होता है जितना कि आपका फॉर्म भरना। कई बार हम क्या करते हैं कि जल्दीबाजी में ओटीआर कर देते हैं या कई बार हम साइबर कैफ़े में भी जाते हैं तो शुल्क लगाने से पहले ध्यानपूर्वक देखते नहीं फॉर्म को और सबमिट कर देते हैं। और कई बार तो हमारे कुछ ऐसे भी एस्पिरेंट हैं जो अपने दोस्तों को ही फ़ोन कर देते हैं और बोलते हैं कि मैं जितने भी डॉक्यूमेंट्स वगैरह उनकी डिटेल तुझे भेज रहा हूँ और तू मेरा फॉर्म भर देना। और ऐसी जल्दीबाजी में क्या होता है, फॉर्म में कोई ना कोई गलती हो जाती है और जिसके फलस्वरूप उनका सिलेक्शन होने के बावजूद पूरा का पूरा अभ्यर्थन निरस्त हो जाता है। तो ये बहुत बड़ी चोट होती है। आप मान लीजिए दो तीन साल से आप तैयारी कर रहे हैं और आप इतने लोगों से फाइट करके सिलेक्शन ले लेते हैं और फाइनली आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय पता चलता है कि आपका फॉर्म गलत फिल हुआ है, तो आप पे क्या बीतेगी। इसी संदर्भ में आज का ये पूरा मार्मिक एक देख सकते हैं कि आयोग ने यहाँ पे संवाद भी जारी किया है। इसमें विषय है, देखिए हमारे ग्राम अखोड़ी आप सभी लोग जानते हैं, बहुत फेमस गांव है, ठीक है, टिहरी गढ़वाल का। तो घनसाली से ये हमारी एक एस्पिरेंट थी जिन्होंने एलटी की परीक्षा दी थी। एलटी यानी कि जो हमारा सहायक अध्यापक होता है उसकी कला विषय में इन्होंने पेपर दिया। और यहाँ पर देखिए इन्होंने क्या कर दिया कि फॉर्म भरते समय इनकी एक गलती हो गई। फॉर्म भरा इन्होंने जब, तो इनका उत्तराखंड फीमेल की जगह, उत्तराखंड वीमन की जगह इन, इनका जो यहाँ पे चूज हुई कैटेगरी वो हमारा मेल हो गया, ठीक है। तो इससे इनका अभ्यर्थन में क्या हो गया, प्रभाव पड़ गया है। तो आयोग की तरफ वो आई और आयोग में उन्होंने अपनी बात रखी और आयोग के द्वारा ये भी बोला गया है कि जो हमारी अभ्यर्थ अभ्यर्थी यहाँ पे आई थी वो बहुत भावुक भी हो गई थी, क्योंकि उन्होंने जो अपनी तैयारी की है बहुत से चैलेंजेस को फेस करते हुए की है। और उत्तराखंड की अधिकांश जो महिलाएं हैं, मैं बोल सकता हूँ, या उत्तराखंड की जो अधिकांश यहाँ पर युवतियाँ होती हैं वो काफ़ी मेहनत के साथ यहाँ पे कंपटीशन को क्लियर करती हैं। लाइक वो अपने डेली रूटीन के काम भी करते हैं, अगर शादीशुदा है तो अपने फैमिली बच्चे इनके साथ साथ वो एक्स्ट्रा टाइम कंज्यूम न करते हुए स्टडी को टाइम देकर सिलेक्शन लेते हैं। और एक छोटी सी मिस्टेक अगर उनका सिलेक्शन रोक देती हैं तो ये कहीं ना कहीं बहुत बड़ा क्या होता है, ये अपने आप में एक बहुत बड़ा क्या होता है, सदमा होता है। तो इस तरह की गलतियां आप ना करें, मैं तभी आपसे बोल रहा हूं दोस्तों। यहाँ पर ये बोला गया देखिए आयोग के द्वारा कि जब आप ओटीआर करते हैं ओटीआर का मतलब होता है वन टाइम रजिस्ट्रेशन। उत्तराखंड लोक सेवा आयोग और उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग यानी कि UKPSC and UKSSSC ने आपको एक सुविधा दी है वन टाइम रजिस्ट्रेशन की। वन टाइम रजिस्ट्रेशन में क्या होता है, आप जब आप ओटीआर करते हैं तो ओटीआर में आपकी जो जानकारियाँ होती हैं वो सुरक्षित रख ली जाती हैं। भविष्य में जब भी कोई फॉर्म आता है तो उस समय आप ओटीआर की जो जानकारियाँ हैं उनको ही सबमिट करते हुए केवल फॉर्म फीस वगैरह भरते हैं और एग्जाम सेंटर चूज करते हैं। इससे क्या फ़ायदा होता है कि बार बार जो आपको अपनी डिटेल्स डालनी पड़ती है, अपना नाम, पिता का नाम, जन्म तिथि, अपना एजुकेशनल क्राइटेरिया, उसके साथ साथ जो भी एक्सपीरियंस वाला है, एनओसी वगैरह हैं, ये चीज़ों से आप बार बार फिल करने से बच जाते हैं। केवल आपको ओटीआर अगर आपने किया होगा तो फॉर्म आते समय आपको फॉर्म सबमिट करना होता है, एग्जाम सेंटर चूज करके फॉर्म फीस भरनी होती है, ठीक है। तो जब भी आप ओटीआर करेंगे, वन टाइम रजिस्ट्रेशन करेंगे, तो इसको बड़े ही ध्यानपूर्वक कीजिए, ऐसा आयोग के द्वारा बोला गया है। अब देखिए यहाँ पे जो हमारी ये महिला अभ्यर्थी हैं, देखिए मैं बोलना चाहूँगा ये इनके लिए भी बहुत बड़ा यहाँ पे अभी बोल सकते हैं कि एक बहुत ही कठिन समय है, क्योंकि देखिए इन्होंने मेहनत की है काफ़ी और उन्होंने ये भी बोला है कि वो उत्तराखंड के एक ऐसे गांव से बिलोंग करते हैं जहां पर वो गांव में परिवार, पशुपालन, कृषि आदि दायित्वों के साथ साथ तैयारी भी कर रही थी और उनका ये मेल जो उत्तराखंड वीमेन की जगह मेल कैटेगरी चूज हो गई, इससे अब क्या होगा, सिलेक्शन में कहीं ना कहीं क्या हो सकता है, बाधा आ सकती है। और आयोग यहाँ पे साफ बोलता है जो भी आप डेटा वगैरह फिल करते हैं ना ओटीआर में, उस डेटा को गोपनीय रखा जाता है, यानी कि डेटा प्राइवेसी होती है वहाँ पे। आप जो फॉर्म भरते समय, ओटीआर भरते समय डिटेल डालते हैं, आयोग भी उनमें संशोधन नहीं कर सकता चाह के भी, अगर आपने एक बार फॉर्म सबमिट कर दिया है, ठीक है। तभी आपने देखा होगा कभी-कभी आयोग जो भी एग्जाम होते हैं उससे पहले संशोधन का मौका देता है एक बार फॉर्म करेक्शन का, लेकिन कुछ प्रविष्टियां ऐसी होती हैं जिनको करेक्ट नहीं किया जा सकता, या आयोग को पहले मेल करना पड़ता है उसके लिए स्पेशली, या कॉल करना पड़ता है, तब जाके वो प्रविष्टियां चेंज होती है। जैसे कि आपका नाम है, पिता का नाम है, डेट ऑफ बर्थ है, और इसके अलावा भी कुछ अन्य महत्वपूर्ण बिंदु होते हैं जिनको आयोग के द्वारा ही चेंज किया जाता है। बाकी प्रविष्टियाँ तो चेंज हो जाती हैं एग्जाम जब फॉर्म करेक्शन आता है। अब यहाँ पर देखिए आयोग बोलता है कि जब भी अभ्यर्थी इस प्रकार की गलती करता है तो ये अभ्यर्थी की ही एक गंभीर लापरवाही है। अब इस लापरवाही का रीज़न ये तो नहीं है कि अभ्यर्थी के द्वारा ही होता है। कई बार हम, जो मैंने अभी बात रखी, कई बार क्या करते हैं हम कंप्यूटर केंद्र यानी कि जो हमारे साइबर कैफे होते हैं, क्योंकि ये जो अभ्यर्थी इन्होंने स्वयं बताया है कि उन्होंने घनसाली में किसी कंप्यूटर केंद्र से आवेदन भरवाया था। आवेदन भरने के लिए अभ्यर्थी कंप्यूटर केंद्र की सेवा ले रही थी, बट वहाँ पे क्या हुआ कि उन्होंने ध्यानपूर्वक नहीं देखा होगा सबमिशन से पहले फॉर्म के, और वहाँ पे उनका फीमेल की जगह मेल हो गया, ठीक है। तो हमेशा आयोग के द्वारा ये बोला गया है कि जब भी आप शुल्क जमा करते हैं, फॉर्म सबमिट करने वाले होते हैं, अंतिम चरण में फॉर्म का शुल्क जमा होता है, तो उससे पहले एक बार आप फॉर्म को चेक करने के लिए पूरा फॉर्म वहाँ पे आपके सामने आ जाता है, तो उस समय अपनी जितनी भी प्रविष्टियाँ आपने डाली हैं ना, उनको ध्यानपूर्वक देख लें इन फ्यूचर, उसके बाद ही आप फ़ीस सबमिट करें एग्ज़ाम की या फॉर्म की, ठीक है, तब जाके आपकी कोई भी गलती होने की गुंजाइश नहीं रहेगी।
तो यहीं पर ये बात बोली गई है और इसीलिए आयोग ने आज ये नोटिफिकेशन रिलीज़ किया दोस्तों। इसमें ये बोला गया है कि अभ्यर्थियों को इस मामले में इस संवाद के माध्यम से सचेत करना कि आवेदन पत्र भरना तथा ओएमआर सीट भरना भी परीक्षा की तैयारी करने जैसा ही अति आवश्यक कार्य है। और कई लोग ओएमआर सीट भी गलत भर देते हैं। अभी कई केस आए ओएमआर सीट में किसी ने अपना जो क्वेश्चन बुकलेट सीरीज़ थी वही नहीं डाला, ए बी सी डी जो चार आते हैं, ठीक है। अब भाई तुम्हारी कॉपी में बुकलेट सीरीज़ नहीं होगी तो ओएमआर मशीन कैसे चेक करेगी उसको, कौन सी बुकलेट के आंसर की के हिसाब से आपकी कॉपी चेक होगी? ये तो आपकी गलती है ना, तो अपनी गलतियों से बचना है आपने, ठीक है। और यहीं पर आयोग के द्वारा ये बोला गया है कि सर्वोच्च न्यायालय के भी स्पष्ट निर्देश हैं, अगर आपने फॉर्म भरने में कोई त्रुटि की है तो इसके लिए अभ्यर्थी को कोई भी रिलीफ नहीं मिल सकता, ये क्योंकि अभ्यर्थी की ही लापरवाही मानी जाएगी। इसलिए दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको यह बोलना चाहता हूँ कि जब भी आप नेक्स्ट कोई भी फॉर्म आता है या अगर आपसे किसी फॉर्म में गलती हुई है, जो भी आपने फॉर्म भरा, लाइक अभी लैब असिस्टेंट वाला पेपर होना है, फॉरेस्ट गार्ड का पेपर होना है, बंदी रक्षक का पेपर होना है, इसके साथ साथ आपका पटवारी लेखपाल का पेपर होगा और आपका उत्तराखंड लोक सेवा आयोग का, तो आप मान के चलिए कि उसमें तो करेक्शन का भी नहीं देता वो। अब मेंस, जैसे आपका मेंस एग्जाम होगा ना अभी लोअर पीसीएस और अपर पीसीएस का, उसमें आपका दोबारा से डॉक्यूमेंट भेजने होते हैं, ठीक है। तो उस समय आप फॉर्म जब दोबारा अप्लाई करते हैं तो उस समय फिर भी आप सही कर सकते हैं उसको। बट UKSSSC के एग्जाम में एग्जाम करेक्शन जब भी आता है तो उस समय ध्यान से देखिए एक बार अपना फॉर्म। एग्जाम करेक्शन में अगर आपको लगता है कि फॉर्म करेक्शन में अगर लगता है कि फॉर्म में कोई गलती हो गई तो जल्दी से उसको आइडेंटिफाई करके उसको सही कर लीजिए शुल्क पे करके, अन्यथा आपका सिलेक्शन के बाद रिजेक्शन हो सकता है। और दो तीन साल मेहनत करने के बाद सिलेक्शन होना उत्तराखंड में ये बहुत बड़ी अचीवमेंट होती है। ग्रुप सी का एग्जाम हो, ग्रुप बी का हो, कोई भी एग्जाम हो या ग्रुप डी का हो, इवन उत्तराखंड में जॉब पाना, गवर्नमेंट जॉब पाना एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है। क्योंकि देखिए यहाँ पर क्या है, ऊँट के मुँह में जीरा जैसी कंडीशन है, यानी कि बहुत समय बाद वैकेंसी आती है और बहुत कम नंबर्स में आती है, और उसमें भी ऐसी गलती हो जाए तो फिर तो ये हमारा सीधे हुआ ना, आसमान से गिरा और खजूर में अटक गया। तो ऐसी आपको घटनाओं से बचना है और जब भी आप फॉर्म भरेंगे प्रॉमिस कीजिए कि अच्छे से फॉर्म को भरेंगे, अच्छे से अपनी जितने भी आपने उसमें प्रविष्टियाँ की हैं उनको ध्यानपूर्वक देखेंगे, तब जाके ही आप सबमिशन करते हुए फॉर्म की फ़ीस भरेंगे, ठीक है। तो इस बात को ध्यानपूर्वक दोस्तों आगे भी आपने फॉलो करना है। और बाकी देखिए कोई भी अगर आपका इस तरह से आपको कोई भी आपको लगती है मिस्टेक हुई है या कुछ भी हुआ है तो फॉर्म करेक्शन में आप आगामी जो परीक्षा है उनके फॉर्म करेक्शन जब भी आएंगे तो उसमें ज़रूर एक बार अपना फॉर्म चेक कर लेना। जिन लोगों ने भरा भी है और फॉर्म एक बार चेक करना ज़रूरी है फॉर्म करेक्शन में भी कि कहीं मेरा फॉर्म कुछ गलती तो नहीं हुई है, कहीं कैटेगरी संबंधी गलती तो नहीं है या कहीं कुछ और अन्य त्रुटि तो नहीं है। उससे क्या होगा कि आपका फिर सिलेक्शन में दिक्कत हो सकती है, ठीक है। तो इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखें। नए अभ्यर्थी जो भी ओटीआर कर रहे हैं ध्यानपूर्वक अपना ओटीआर करें। ओटीआर कैसे करते हैं और कैसे स्टेप बाय स्टेप करना है, इसके लिए वीडियो है चैनल की प्लेलिस्ट में, उसको देख लीजिए। OTR by Devbhoomi career point आप सर्च करेंगे तो आपको वीडियो दिख जाएगा। बाकी दोस्तों अन्य किसी भी डाउट क्वेरी के लिए आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। जाने से पहले दोस्तों हमेशा की तरह अपने जीवन में अधिक से अधिक वृक्ष लगाएं और लोगों को भी प्रेरित करें कि वो इस प्रकृति के लिए, इस हमारा जो भी हमारा पर्यावरण है उसके लिए भी योगदान दें। बाकी आपको जल्दी मिलेंगे, जो हमारी टेस्ट सीरीज वगैरह थी वो जल्दी कंटिन्यू होने वाली है। और साथ ही आप लोगों के लिए एप्लीकेशन जो हमारी है वहाँ पे जितने भी आज तक के उत्तराखंड के पेपर हुए हैं उनकी सीरीज़ बन रही है, यानी कि ओल्ड पेपर्स आपको वहाँ पे निःशुल्क उपलब्ध करवाए जाएंगे, ठीक है। बाई सॉल्यूशन भी रखने की पूरी कोशिश है हमारी, तो ये आपके लिए बिल्कुल निःशुल्क एक नया इनिशिएटिव लिया जा रहा है। और साथ ही आपका जनवरी से हो सकता है कि आपको फिर से उत्तराखंड जी के हिंदी, सामान्य अध्ययन और रीजनिंग की कंटिन्यू फ्री क्लासेस अवेलेबल करवाई जाएंगी यूट्यूब पे। कंटेंट क्रिएटिंग का काम चल रहा है ताकि आप पटवारी एग्जाम को आसानी से क्रैक कर पाएँ, जो कि UKSSSC का लेटेस्ट पैटर्न है उसी पे बेस्ड यहाँ पे पूरी पढ़ाई होगी अब पॉइंट टू पॉइंट वाली, ठीक है। बाकी जल्दी मिलेंगे दोस्तों, अपना ध्यान रखें। और फिर से जाने से पहले बोल रहा हूँ कि अगर आपने OTR किया तो उसको एक बार चेक कर लें, और पूर्व में जो भी आपने फॉर्म भरा उनको भी देख लीजिए अभी से, जब भी करेक्शन आएगा फॉर्म का तो उसको करेक्ट कर लें। और इस प्रकार की लापरवाही से बचना है अगर आपको सिलेक्शन चाहिए तो। Thank you for watching, अपना ध्यान रखें। जय हिंद, जय उत्तराखंड।